In this tutorial, I will show you how to install RealTech, Ethernet and Wi-Fi driver on Windows 10 and Windows 11 computer. यहाँ पर हम दो मेथर्ड डिस्कस करने वाले हैं, जिससे हम अपने RealTech driver को इंस्टॉल कर सकते हैं. सबसे पहले हमने Device Manager को ओपन करना है, और मेनु में स्लेक्ट करेंगे Device Manager. तो Device Manager का Box हमारे पास कुछ इस तरह से Appear होगा. Bottom में हमने Find करना है Network, Adopter और More के बटन पर क्लिक करेंगे. इसके बाद फिर हमने Bottom में Select करना है RailTech PCIe. तो इसका जो Family Controller है, इसके उपर हमने Right Click करना है. तो जैसी हम इसके उपर Right Click करेंगे, तो Menu में हमने Select करना है Update Driver. तो यहाँ पर हम देख सकते है Update Driver. Simple सा प्रोसेस है इसको करने का. Bottom में हमने Find करना है, Browse My Computer for Driver और Let Me Pick. Show Compatible Hardware को Simple हमने Next कर देना है. यहाँ पर हमने Next का बटन प्रेस करना है, Installing Driver. Driver Automatically हमारे पास Install हो जाएगा. इस Box को Close करेंगे. इस Box को Close करने के बाद Method No.2 पर Apply करेंगे. अगर आप इसके Latest Update को Install करना चाहते हैं, तो Simple सा Method है, इसको Minimize करेंगे. और अपने Browser को Open कर लेंगे. तो जैसी हम अपने Browser को Open करेंगे, यहाँ पर मैं अपने Google Chrome को Open करूँगा. और इसकी Search में Type करेंगे Rail Tech. तो जैसी हम Rail Tech टाइप कर लेंगे, तो Enter का बटन प्रेस करेंगे. बॉटम में हम देख सकते हैं, Rail Tech की Site है, यहाँ पर हमने Find करना है Communication Network ICS. इसको Select कर लेंगे. जैसी हम इसको Select करेंगे, तो Next Page हमारे पास कुछ इस तरह से Appear होगा. यहाँ पर हम देख सकते हैं, Network Interface Controller. तो First वाला जो है, इसको हमने Select करना है. और अगर आप एक USB Adapter यूज़ करते हैं, तो Second वाला Select करेंगे. तो यहाँ पर हमने Top वाला Select करना है, यानि कि हम Wi-Fi Adapter या Ethernet यूज़ करते हैं, तो First वाला Select करेंगे. तो Real Tech PCIe Controller का Box हमारे पास कुछ इस तरह से Appear होगा, यानि कि Next पेज जो है PCIe Controller, इसको हम यहाँ पर देख सकते हैं, काफी सारी Information है हमारे पास, या इसके जो Drivers हैं, Updated Drivers यहाँ पर Available हैं. तो Bottom में भी हम देख सकते हैं, काफी सारी Microsoft Windows हैं, उनके तमाम Drivers यहाँ पर Available हैं, Windows XP, Vista या Windows 7 या Windows Server यहाँ पर तमाम जितने भी Drivers हैं, वो यहाँ पर Available हैं. आपने क्या करना है, Top पर आना है Windows 10, Windows 11, Auto Installation Program यानि के NDIS, इसको हमने Download करना है, तो जैसी हम इसके उपर क्लिक करेंगे, तो Next Page में हमारे पास Download File है, इसके उपर हमने क्लिक करना है, यानि के Download के टैब पर क्लिक कर देंगे, तो जैसी हम क्लिक करेंगे, इसके बार Next Page में हमने Captcha इंटर करना है, तो जैसी हम Captcha इंटर कर देंगे, और Submit के बटन पर क्लिक करेंगे, जैसा कि हमने यहाँ पर capture enter कर दिया है और submit पर click करेंगे तो file automatically हमारे पास download हो जाएगी तो download manager में हम इसको check कर सकते हैं तो पर हम देख सकते हैं download history में तो जैसी यह file download हो जाए तो आपने क्या करना है इस box को close करना है या इसको minimize कर लेंगे इन तमाम process को करने के बार download folder में आएंगे और यहाँ पर इस file के उपर right click करेंगे यानिके इसको हमने extract करना है तो इसको select करके right click करेंगे और menu में select करेंगे extract files simple सा process है extract file करने के लिए यहाँ पर हम देख सकते है सबसे पहले हमने desktop को select करना है new folder create करना है extract हो जाएगा यानिके हमारी जितनी भी files हैं वो desktop पर available हो चुकी है अब हमने इस folder को open करना है और setup के उपर double click करके इसको install करना है simple सा method है इसके उपर double click करेंगे और इस box को minimize कर देंगे process जो है वो automatically continue रहेगा just हमने next next करना है और इस software को install कर लेना है इससे हमारे तमाम wifi और ethernet के problem solve हो जाएंगे यहाँ पर हम देख सकते हैं next करेंगे इसके बाद फिर next करके finish कर देंगे simple सा process है यहाँ पर हमने चंद second wait करना है ethernet और wifi adapter का जो driver है वो automatically यहाँ पर install हो जाएगा process जो है वो continue रहेगा finish के tab पर click करेंगे तो जैसी हम finish करेंगे तो हमारी installation complete हो जाएगी इसके बाद हमने अपने PC को restart करना है ताके तमाम information update या upgrade हो सके